अब आपके शहर में भी हमारा मिलना हो सकता है। फिलहाल मैंने दिल्ली और लखनऊ में मिलने का जो है वो कार्यक्रम बनाया है। अगर आप मिलना चाहते हैं, निसंदेह आसानी से मुझसे मिल सकते हैं अपने ही शहर में। सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूं आप सबके सामने। आज जिनकी kundli लेकर के आया हूं, ये kundli आई है गुजरात के उपलेटा नामक जगह से। इनके पिता ने इनकी kundli भेजी है और इनके बारे में विस्तार से जानने की इच्छा जाहिर की है। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। कार्यक्रम के आरंभ में, जैसे कि मेरे जो नियमित दर्शक हैं वो जानते हैं कि मैं kundli विश्लेषण के कार्यक्रम में आरंभ में मनुस्मृति की बात बताता हूं और शाम वाले कार्यक्रम में जो आठ बजे जाता है वो आ, उसमें मैं शिव पुराण की बात बताता हूं, मतलब शिव पुराण का एक श्लोक पढ़ता हूं। आप लोगों को बताऊं, मैंने जो नया चैनल बनाया है rashifal विथ nakul Parashara, वहां पे आपको प्रत्येक दिन का rashifal मिल रहा है। आप उसे भी जाकर के अगर चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहां उस चैनल की सबसे अच्छी बात यह है कि वहां आपकी दिनचर्या को मैं ठीक करने की कोशिश करता हूं, जो या फिर वैसे ही उपाय बताता हूं कि प्रत्येक दिन हमें अपने आ, कैसे आ, उसको साधा जाए, कौन से कार्य किए जाएं जो शास्त्रोक्त हैं और विधि से युक्त हैं। वो उस चैनल को आप भी अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए और वहां पे आपको शाम में एक दिन पहले ही अगले दिन का rashifal मिल जाता है। आइए विषय पे लेके आता हूं। सबसे पहले बताऊंगा मनुस्मृति की बात। भगवान मनु ने अपने आदि ग्रंथ मनुस्मृति में बड़ी अद्भुत बात कही। उन्होंने कहा है, प्रत्येक व्यक्ति को ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, ये तीनों वर्णों को प्रत्येक दिन मुहूर्त मात्र भी एक घंटा, आधा घंटा, 45 मिनट, 10 मिनट या कम से कम 100 बार या कम से कम 11 बार या अधिक से अधिक तो आप जितना जप सकें, पर कम से कम 1000 बार प्रत्येक ब्राह्मण को गायत्री मंत्र का जप अवश्य करना चाहिए। गायत्री मंत्र के जपने का पुण्य फल वेदों के पढ़ने के पुण्य फल के बराबर होता है। जो व्यक्ति प्रत्येक दिन खड़े होकर के भगवान सूर्य को अर्घ देने के बाद 1000 बार गायत्री मंत्र का जप करता है, उसके जन्म जन्मांतर के कितने पाप अघ नष्ट हो जाते हैं। और वो चाहे कितना ही महापातक क्यों ना हो, गुरुद्रोही क्यों ना हो, गुरु पत्नी का संग करने वाला क्यों ना हो, धातु चोरी करने वाला क्यों ना हो, उसके पाप नष्ट होने लगते हैं। लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है कि आप प्रत्येक दिन चोरी करें और प्रत्येक दिन गायत्री मंत्र जप लें, ये इसका अर्थ नहीं होता। मेरे यहां जहां मैं शिव जी के मंदिर में जाता हूं, वहां पे करीब बहुत दिनों से वहां पे जो तांबे का नाग था एक मैंने रख लगवाया था, वहां लोग दो तीन बार से तांबे का नाग उठा करके लेके चले जाते हैं। ऐसी स्थिति है। अब ये पता नहीं कोई विधर्मी है वो करता है या कोई ऐसा निकृष्ट आदमी है जो ऐसा करता है कि भगवान के श्रृंगार को भी लोग अपना आहार बना लेते हैं। आइए विषय पे लेके आता हूं। ये कुंडली सिंह लग्न की है। इनकी कुंडली में इनका जन्म होता है फाल्गुन माह में। फाल्गुन माह में इनका जन्म होता है। उत्तरायण में चंद्रमा होते हैं। मंगलवार को इनका जन्म है और कृष्ण पक्ष के तृतीया तिथि के चंद्रमा, कृष्ण पक्ष के तृतीया तिथि के चंद्रमा शुभग्रह होते हैं और ये चंद्रमा व्यक्ति को बहुत ही ज्यादा धनवान तो बनाते हैं पर मूर्ख नहीं बनने देते, हठी बनाते हैं, जिद्दी बनाते हैं, पर व्यक्ति संतान से युक्त होता है, संततिवान होता है। अब संतति का अर्थ यहां पुत्र और पुत्री दोनों होता है। मंगलवार को जन्मे होने से व्यक्ति में दिन का प्रभाव, यानी कि इनकी कुंडली में वारेस कौन बने? देवगुरु मंगल, मतलब देवगुरु नहीं मंगल देव बने। और इनकी कुंडली में मंगल ही नीच के हैं। ध्यान से समझिएगा, हमारे जीवन में जो घटनाएं घटित होती हैं वो बहुत सारी चीजों के आ, फल के रूप में हमें प्राप्त होती हैं और वही हमें बहुत सारी चीजें मिलकर के प्रभावित करती हैं। मैंने एक कार्यक्रम में बात कही थी, वो कार्यक्रम आपको महत्वपूर्ण ज्योतिषीय कार्यक्रम में मिल जाएगा। यहां रोक करके एक बात और कहूं, अगर आप ज्योतिष को समझना और सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे जो महत्वपूर्ण ज्योतिषीय कार्यक्रम का प्लेलिस्ट है उसे आपको अवश्य देखना चाहिए। उसमें मैंने एक कार्यक्रम करके बात बताई थी कि किसी भी जातक की कुंडली के लिए चार ग्रह निश्चित रूप से बड़े मायने रखते हैं उसकी कुंडली में किसी भी प्रकार के फल को करने के लिए। सबसे पहला, अगर कोई ग्रह आपकी कुंडली में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है वो लग्नेश से भी ज्यादा है आपकी कुंडली के वारेस, वार के अधिपति। जैसे कि इनके पिता ने इनके एजुकेशन के बारे में चिंता दी है कि पढ़ने में तेज है पर बुद्धि लगाता नहीं है। ये दो बातें हैं और कि व्यक्ति जो है वो कंटिन्यूअस कोई काम नहीं करता है, इनके बारे में मतलब पिता चिंतित हैं। अब बात आती है कि ऐसा क्यों होता है हमें, हमारे साथ कि हमारे पिता या माता, हमारे घर वाले चिंतित होते हैं, ऐसा कुछ तो कारण होगा। तो उसके पीछे का कारण है कि आपकी कुंडली के वारेस कैसे हैं। वार के अधिपति अगर बलहीन रहेंगे तो निसंदेह परेशानी होगी। इनकी कुंडली में इनका जन्म कब हुआ? मंगलवार। मंगलवार के अधिपति मंगलदेव, वो जन्म कुंडली में नीच के हैं। अब अलग बात है कि उसका नीच भंग हुआ गुरु के केंद्र में बैठने के कारण, पर पहले तो ग्रह नीच का हुआ है। और सिंह लग्न की कुंडली में जो भाग्य बल है, मैंने एक और कार्यक्रम में बात कही थी कि सिर्फ एकमात्र भाग्य भाव के बलवान हो जाने से व्यक्ति को धन का, धान्य का, बुद्धि का, ज्ञान का, यश का, भाग्य का, संतान का, दाम्पत्य का, पिता का, पुत्र का, पत्नी का, सबका सुख मिलता है। लेकिन इनकी कुंडली में दो पक्ष कमजोर हो गए, एक तो वार का अधिपति मंगल कमजोर हो गया और दूसरा भाग्य का स्वामी मंगल कमजोर हो गए। यानी कि इस कुंडली के लिए प्रधानतया हमें, और तीसरी कि मंगल देव के बारे में मैंने एक कार्यक्रम में बात की थी। आप लोगों ने मेरे महत्वपूर्ण ज्योतिषीय कार्यक्रम वाला चैनल बिल्कुल देखिए, वो प्लेलिस्ट अवश्य देखना चाहिए। उसमें मैंने बहुत महत्वपूर्ण कार्यक्रम बनाए हैं, जिसमें एक कार्यक्रम करके बताया था कि आठ प्रकार के दैव होते हैं। किसी भी व्यक्ति का जो जीवन है वो आठ तरीके से प्रभावित होता है या आठ तरीके के भाग्य से व्यक्ति का एक भाग्य बनता है। जैसे ये आठ जो भाग, आठ दैव हैं वो दरअसल आठ ग्रह हैं। सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, राहु। केतु दैव में नहीं आते। सूर्य जो है वो पिता का भाग्य, अगर सूर्य कुंडली में अच्छा है तो पिता का भाग्य मिलेगा, मतलब वो पितृ भाग्य है, पिता के भाग्य, पिता के दैव। चंद्रमा माता के दैव है, माता का भाग्य मिलेगा। मंगल जो है वो भूदैव है, मतलब अगर मंगल जिसकी कुंडली में कमजोर है उसको आसानी से वास्तु दोष लगता है। मंगल जिस व्यक्ति की कुंडली में कमजोर है उस व्यक्ति को उसका घर और उस घर के देवता ज्यादा जल्दी प्रभावित होते हैं और कुपित होते हैं उस पर। इसका अर्थ होगा कि इनको, जो कि मंगल तीन तरीके से कमजोर हो गए, एक मंगल देव कमजोर हो गए भूदैव, दूसरा भाग्य के अधिपति कमजोर हो गए और तीसरा वार के अधिपति कमजोर हो गए। यानी कि एक तरफा ये कुंडली सिर्फ और सिर्फ मंगल देव के कमजोर होने के कारण न तो पढ़ाई में मन लग रहा है, न तो भाग्य का साथ मिल रहा है, न तो धर्म का सुख मिल रहा है, न तो पिता से संपर्क अच्छे हैं, न तो भाग्यशाली बनने का योग बन रहा है, न तो व्यक्ति को संतान का, मतलब ये भाग्य के दैव के कमजोर होने के कारण ये सारी चीजें कमजोर हैं। तो मंगल तक था। बुध जो हैं वो आपके संगति के कारक होते हैं, संगति के दैव, मित्र के भाग्य से भी व्यक्ति को भाग्य मिलता है, बल मिलता है। उसके बाद देवगुरु बृहस्पति आपके फॉर्चून, जो आपका भाग्य है, जो आपका भाग्य है, वो देवगुरु बृहस्पति हैं। शुक्रदेव आपकी पत्नी के भाग्य से आपको सहयोग देते हैं, मतलब अगर आपकी कुंडली में शुक्रदेव कमजोर होंगे तो आपको आपकी पत्नी का भाग्य नहीं मिल रहा है। शनिदेव अगर कमजोर हैं तो आपका पूर्व का जन्म और उसमें जो बनने वाला प्रारब्ध या भोग था वो आपको नहीं मिल रहा है, मतलब वो आपके कर्तव्यों को भी खराब कर रहे हैं। और राहु जो है वो आपके वंश के कर्म हैं, वंश के भाग्य हैं, मतलब आपके वंश में जितने भी लोग हैं, आप जिस कुल परंपरा में आपका जन्म हुआ है, आपके पूर्वजों का दैव आपको प्रभावित कर रहा है या फिर पूर्वजों का कर्तव्य कमजोर था जिसके कारण आपको राहु आपकी कुंडली में कमजोर हो रहे हैं। तो मेरे कहने का अर्थ यह है कि ये आठों प्रकार के दैव व्यक्ति के मिलकर के उसके एक भाग्य का निर्माण करते हैं। किसी भी व्यक्ति की कुंडली पे यह बात लागू होती है। और भाग्य भाव के अधिपति अगर बारहवें चले जाते हों, भाग्य भाव के अधिपति अगर आठवें चले जाते हों, भाग्य भाव के अधिपति अगर छठवें चले जाते हों, भाग्य भाव के अधिपति अगर तीसरे चले जाते हैं, तो इसे कुंडली में भाग्य भंग योग कहते हैं। और जब भाग्य भंग योग लग जाता है तो व्यक्ति को अपने पूर्वजों की पूजा करनी चाहिए, व्यक्ति को अपने कुल देवता की पूजा करनी चाहिए, व्यक्ति को अपने इष्ट की पूजा करनी चाहिए, मंत्रों का जप करना चाहिए। अब कहने का अर्थ है कि आपको सुंदर प्रारब्ध का निर्माण करना है।
अब सुंदर प्रारब्ध का निर्माण या तो दान से होगा या तो फिर अच्छे कर्म से होगा, और दान से बड़ा कोई कर्म है नहीं। मैं प्रत्येक दिन के rashifal वाले कार्यक्रम में भी, जो मेरा नया चैनल मैंने बनाया है rashifal विथ nakul Parashara में, उसमें प्रत्येक दिन प्रत्येक राशि वालों को क्या दान करना है ये बताया है। और एक बात बता दूं, आप चाहे मंत्र कितने जप लें, आप चाहे कितने ही नियमित दिनचर्या का पालन कर लें, दान से ही सदगति की प्राप्ति होती है। दानम दुर्गति नाशनम, दान से ही दुर्गतियों का नाश होता है, उससे मजबूत प्रारब्ध का निर्माण होता है। दान का अर्थ मिट्टी भी होता है, दान का अर्थ स्वर्ण भी होता है, दान का अर्थ बालू भी होता है, दान का अर्थ पुष्प दान भी, पुष्प का दान भी दान में ही आता है। क्लियर है? तो कहने का अर्थ है कि इनकी kundli में एक तरफा kundli में मंगल कमजोर है, जिसके कारण व्यक्ति पराक्रम से हीन होता है, वो मेहनत नहीं करना चाहता है। और इतना ही नहीं, उसके मित्र भी कमजोर हो जाते हैं, क्योंकि यहां पे बुध जो हैं वो नीचाभिलाषी हो रहे हैं, गुरु शत्रु के घर में बैठे हैं, पंचमेश होकर के लग्नेश को देख रहे हैं, लग्न को देख रहे हैं, लग्नेश के संग बैठे हैं। तो व्यक्ति का चरित्र वगैरह खराब नहीं है, पर हस्त नक्षत्र में बैठे हैं, चंद्रमा इनकी kundli में विष दोष लगा हुआ है भयंकर, शनि वक्री होकर के दूषित हो गए, किसी शुभ ग्रह का प्रभाव शनि पे है नहीं, और दूषित होने के कारण व्यक्ति कई बार अपने पैतृक संपत्ति को भी कमजोर करने वाला या खसका देने वाला होता है, कम कर देने वाला होता है, बढ़ा नहीं पाता, न्याय नहीं कर पाता है। द्वितीय भाव में शनि होने से, चंद्रमा के साथ विषदोष लगने से इनिशियल एजुकेशन जो जन्म kundli के दूसरे भाव से देखा जाता है, जन्म kundli का पांचवां भाव जो व्यक्ति की माध्यमिक शिक्षा का द्योतक होता है, जन्म kundli का नवां भाव जहां से व्यक्ति के उच्च शिक्षा के बारे में विचार किया जाता है, उच्च शिक्षा के अधिपति नीच के, पंचम भाव में राहु कमजोर, हालांकि जिस भाव में बैठे हैं उस भाव के स्वामी केंद्र में हैं, इस वजह से राहु अतिरिक्त फलों को देंगे, जैसे व्यक्ति को बुद्धिमान बनाएंगे, तार्किक बनाएंगे, हठी बनाएंगे, कई बार दुराग्रही जिद्दी बना देंगे, भ्रम में रहने वाला बना देंगे। तटस्थ होकर के 50% अच्छे परिणाम दे रहे हैं और 50% बुरे परिणाम दे रहे हैं। राहु धनु राशि में तटस्थ होते हैं, न तो अच्छे न तो बुरे, लेकिन त्रिकोण के राहु अच्छे होते हैं। विषम संख्या के राहु सामान्यतया जिस राशि में बैठे हैं उस राशि का अधिपति जन्म kundli का कारक ग्रह है, केंद्र में बैठा है, तो राहु के पास बल होगा। डिग्री के हिसाब से राहु जो बैठे हैं वो 25 डिग्री के बैठे हैं, इसके कारण ये राहु इनकी kundli को परेशान कर रहा है। और मैं तो ये बात कहता हूं कि देखिए जरा कि kundli कितनी अद्भुत बात है और कितनी अच्छी चीजें समझाती हैं। ये ग्रह का विज्ञान न व्यक्ति को बहुत सूक्ष्म प्रभावित करता है, जिसके जोड़ से ही बहुत ब्रह्मांड तक, ग्रहण से लेकर के सूर्य ग्रहण से लेकर के चंद्र ग्रहण, भूमि पूजन से लेकर के भूमि में हल प्रवण कब किया जाए, कब हल चलाया जाए, कब बारिश होगी, कब अतिवृष्टि होगी, कब अनावृष्टि होगी, कहां पे पानी है, कहां पे पानी नहीं है, सतह के नीचे कितना नीचे खोदने पर धातु मिलेगा, कितना नीचे मिलने पर तरल पदार्थ मिलेगा, ये सब इस संहिता शास्त्र और होरा साहब इन सभी चीजों में संहिता में सारी चीजें बताई गई हैं। तो यहां देखिए कि जातक के ऊपर से मंगल की ही दशा चल रही है और मैं अभी देख रहा हूं कि व्यक्ति के ऊपर से मंगल की दशा चल रही है।
क्योंकि मंगल को मैंने पहले ही कमजोर कहा था और इस जातक की कुंडली में अब राहु आएंगे, राहु भी परेशान करेंगे, इस कारण से इनको राहु की शांति करवानी चाहिए। त्रिपिंडी श्राद्ध वगैरह हो सके तो वो करवा दीजिए, इनसे पितरों का पूजन करवाइए, दक्षिण दिशा की तरफ घी का दीपक प्रत्येक दिन इनसे शाम को जलवाया करिए और इनसे अमावस्या के दिन निश्चित रूप से दान करवाना चाहिए। किसी ब्राह्मणों की इनसे पूजा करवाइए, ब्राह्मणों से इन, ब्राह्मणों की इनसे सेवा करवाइए। अब मैं यहाँ पे आपको यहाँ से आगे बढ़ के बताता हूं। इनकी कुंडली में सूर्य कुंभ राशि के बैठे हैं जो लग्नेश हैं। लग्न को देखने से व्यक्ति को आयु तो मिलती है। शनि चंद्रमा का विषदोष यहाँ बन गया है। इसके अतिरिक्त अगर देखें तो मंगल के बारे में मैंने बात कही, राहु केतु का प्रभाव लग्न पे है और यहाँ पे सूर्य देव ने गुरु और बुध दोनों को अस्त कर दिया है। गुरु कौन है? ज्ञान। गुरु कौन है? सच्चाई और अच्छाई के बीच में, अच्छाई और बुराई के बीच में पता करने वाला ग्रह है। जिस व्यक्ति की कुंडली में पहले ही पराक्रम के कारक मंगल नीच के हैं, जिस जातक की कुंडली में सत्य और असत्य के बीच और उसके इंटेलिजेंस के कारक बुधदेव अस्त हैं, उस व्यक्ति की कुंडली में पढ़ाई की समस्या होगी ना। इसका अर्थ है कि हमें इनकी कुंडली में देवगुरु बृहस्पति, बुध और मंगल को ठीक करना होगा। इनकी कुंडली में ये तीनों ग्रह कमजोर हैं, जो इस कुंडली का भाग्येश यहां के लिए जन्म कुंडली में पंचम भाव के अधिपति बुध बन, शुक्र बनते हैं, वो जा करके लग्न में बैठे हैं। और यहां देखिए तो शनि, मंगल, राहु, केतु का प्रभाव यहां भी है, मंगल और शनि। इस वजह से व्यक्ति को निश्चित रूप से बहुत मेहनत करनी होगी। और एक बात और बता दूं आप लोगों को कि पिता यस्य सुचिर भूतो माता यस्य पतिव्रता, जिसके पिता सुचिता का पालन करने वाले हैं, जिसके पिता धर्माचरण करने वाले हैं, जिसके पिता सुचिरभूत हैं और जिसकी माता पतिव्रता है, उसकी संतति निश्चित रूप से यशस्वी, श्रेष्ठ और ज्ञानी होती है। हमें अपने भी कर्तव्यों का बोध करना होगा, पिता को भी अपने इस कर्तव्य का बोध करना होगा कि वो कहां से धन कमा रहा है और उसके कर्तव्य कैसे हैं। ये बात थोड़ी अटपटी और खटपट करने वाली लग सकती है, पर निश्चित रूप से हमें अगर हमारे बच्चे अच्छे संस्कारों से युक्त नहीं है, अगर वो उनकी दिनचर्या, उनकी मैत्री, उनका प्रभाव और उनका कल्याण सही तरीके से नहीं हो रहा है, इसका अर्थ है कि हमें अपने माता-पिता को अपने कर्तव्यों का बोध करना होगा और समझना होगा कि क्योंकि अगर ये बात है कि बच्चा गलत दिशा में जा रहा है तो इसमें कहीं ना कहीं माता और पिता दोनों ही दोषी होते हैं। दोषी इसलिए नहीं होते कि उन्होंने कुछ किया नहीं, उन्होंने बताया नहीं, पर उनको अपने कर्म को चेक करना होता है, उनका रूटीन चेक करना होगा। वो अपने आप को भी चेक करें कि वो पैसा कहां से ला रहे हैं और पैसा कहां खर्च कर रहे हैं। जैसे सूद पे पैसे चलाना, कुछ उटपटी और पटांग जगहों से आ, धन कमाने का कोई ऐसा होता है तो भी बच्चे जो हैं वो प्रगति नहीं कर पाते हैं, उनके संस्कार कुपोषित हो जाते हैं। तो यहाँ पे भी ये बात कहूंगा, दशमांशा कुंडली में भी उच्च के गुरु हो रहे हैं, लेकिन व्यापार करने का योग लगा रहे हैं और यहाँ पे भी लग्नेश होकर के तीसरे भाव में शुक्र बैठे हैं, इस वजह से मेहनत करने पर ही व्यक्ति को सफल होते देख रहा हूं। राहु आने वाले हैं 2024 के अगस्त से, अभी ये और परेशान करेंगे और मैं तो समझता हूं कि पढ़ाई बाधित भी हो सकती है। शनि का प्रभाव, राहु का प्रभाव, ये सब लाभ भाव को प्रभावित कर रहे हैं, तो व्यक्ति कई बार जोड़ तोड़ करके कई जगह से धन कमाता है। इनसे पूजा करवाइए, नियमित दिनचर्या का पालन करवाइए, थोड़ा ठोक फीट भी करना होगा तो कर दीजिएगा। हालांकि अब क्या ही करेंगे, 2010 के हैं तो 13-14 साल के हो गए हैं, थोड़ा बहुत तो ठोक सकते हैं। मंगल नीच के हैं, शनि चंद्रमा का पाप कर्त्री लग्न को दोष लग गया है और चंद्र कुंडली में गुरु और बुध दोनों कमजोर हो जाते हैं या अस्त हो जाते हैं तो अपने अपने भावों का परिणाम नहीं देखे। पंचमेश अस्त है और जन्म कुंडली में महत्वाकांक्षा, व्यक्ति सोचता ही नहीं है कि मुझे कुछ आगे करना है। कई बार वो भविष्य को देख करके कोई निर्णय ही नहीं ले पाता है, बिल्कुल ही सब। नील सरस्वती कवच का पाठ करना चाहिए और इनके पिता को इनके लिए गणेश चतुर्थी का व्रत करना चाहिए या माता को अगर हो सके तो इनसे अमावस्या का दान करवाइए। और इनकी कुंडली के लिए 8 अंक सदैव अच्छा है, अच्छा रहेगा। दिशा पूरब की बहुत अच्छी रहेगी। नक्षत्र इनकी कुंडली के लिए पुनर्वसु, हस्त और पुष्य का बहुत अच्छा रहेगा। चतुर्विशांसा इस लड़के का कैसा बना है? लग्न में शनि बैठे हैं वक्री होकर के गुरु चंद्रमा का आगे ठीक है, वैसे कुछ खराबी नहीं है, लेकिन हाँ राहु की दशा है, इस वजह से कहा गया है कि जिस व्यक्ति की कुंडली में अगर सही समय पे सही दशा न चले तो कहीं ना कहीं वो पूर्व जन्म के प्रारब्ध की कमजोरी होती है, जिसके कारण उसको सही दशा में सही समय पे सही दशा नहीं मिलती है। तो यहाँ पे राहु की दशा आ रही है और वो राहु जन्म कुंडली में गुरु को हर जगह प्रभावित कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमें परेशानी का माहौल देखना पड़ रहा है। उसके अतिरिक्त बता दें तो देर से ही पढ़ाई इनकी शुरू होती हुई दिख रही है, पटरी पे देर से ही आएंगे। सूर्य को मजबूत बनाना है, दिनचर्या ठीक रखनी होगी। सत्य और असत्य के बीच का भेद इनको पता करने के लिए ग्रंथों का अध्ययन, थोड़ा बहुत शास्त्रों की, शास्त्रों के मर्म को समझना होगा। गीता जी का पाठ 5वें अध्याय का करवाइए और दान करवाइए, इतना चीज। रत्न के आधार पे सिंह लग्न की कुंडली में गुरु अस्त हो रहे हैं, नवमांश कुंडली में भी गुरु कुंभ राशि के बैठे हैं, इनको पुखराज पहनाया जा सकता है। पुखराज ही पहनाइए क्योंकि पंचमेश का ही बल कमजोर हो रहा है। बुध तो फिर भी चलो ठीक हो रहे हैं कि आ, व्यापार वे ये कुंडली वैसे अपना व्यापार करेगी, नौकरी वगैरह के योग इस कुंडली में थोड़े कमजोर से हैं, ये बात तो कहूंगा। लेकिन हाँ इतनी बात जरूर है कि विलंब में है कुंडली, कमजोर से है थोड़ी सी, क्योंकि गुरु जिसके पास कमजोर होंगे वो तो सामान्यतः कमजोरी होगी। गुरु कमजोर हो रहे हैं, सूर्य और गुरु देख करके चरित्र में कमजोरी नहीं होगी, लेकिन व्यक्ति एनर्जेटिक नहीं है, पढ़ाने में कमजोरी हो रहा है, पढ़ने में मन नहीं लग रहा है। यहाँ पे विषदोष पढ़ाई में मन लगना ही नहीं देते हैं, व्यक्ति केवल इधर उधर घूमता फिरता रहता है। यहाँ पे भी चंद्रमा बारहवें जा रहे हैं, यहाँ पे भी चंद्रमा बारहवें हैं और यहाँ पे भी चंद्रमा का जो प्रभाव है वो विषदोष में है, तो कहीं ना कहीं 3 से 4 ग्रह कुंडली में कमजोर है। पितृदोष का निर्माण, ग्रह शांति वगैरह करवा देना चाहिए और कमजोरी में है ये kundli. मैं आपको कुछ अलग से उपाय भेजूंगा, उसको थोड़ा सा करिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।